जय श्री राधे राधे। कैसे हैं लवली यूट्यूब डिवाइंस आप लोग? I hope स्वस्थ हैं, मस्त हैं। मैं हूं टैरो पूजा त्यागी और चलिए आज आपकी और आपके पार्टनर की जो डिस्टिंक्टिव फीलिंग्स हैं, यानी कि आप और आप दोनों की जो फीलिंग्स हैं वर्सेस ईच अदर, वो हम चेक करने वाले हैं। ठीक है, you versus your partner's current feelings हम चेक करेंगे। ठीक है, चलिए अगर रीडिंग को आप रेजोनेट करते हैं तो जरूर से इसको क्लेम कीजिएगा। कलेक्टिव जनरल रीडिंग है तो सभी लोग रेजोनेट कर जाएं ये जरूरी नहीं है, जितना रेजोनेट करें उतना क्लेम करें, बाकी जाने दीजिएगा। मेल फीमेल स्पेसिफिक नहीं है, कोई भी इस रीडिंग को देख सकता है। चलिए रीडिंग स्टार्ट करते हैं। और हाँ, अगर अभी तक आप मुझे सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से आप सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि आपको इस तरह की रीडिंग रोज देखने को मिलेंगी। मैं रोज फ्रेश रीडिंग्स लेके आपके सामने हाजिर हूँ, तो जल्दी से बेल आइकन दबा दीजिए और मुझे सब्सक्राइब कर लीजिए। और चलिए देख लेते हैं कि क्या आ रही है आप दोनों की फीलिंग्स एक दूसरे के लिए, you versus your partner's current feelings. First card for you मैं फाइंड कर रही हूँ, आपके लिए क्या आ रहा है पहला कार्ड। आपके लिए पहला कार्ड द डेविल आ रहा है। ठीक है, रिस्की कार्ड है, बताऊंगी कैसे। सेकंड कार्ड आ रहा है आपके लिए the death card. Okay, third card मुझे दिखाई दे रहा है आपके लिए, okay, the eight of cups. Next card है द सिक्स ऑफ कप्स। ठीक है, ये आपके कार्ड्स हैं, आपके पार्टनर के कार्ड्स चेक कर लेते हैं क्या आ रहा है। आपके पार्टनर का पहला कार्ड तो आ रहा है द फोर ऑफ पेंटिकल्स, दूसरा कार्ड मुझे दिखाई दे रहा है the nine of pentacles, third card दिखाई दे रहा है मुझे the six of swords, and the final card मुझे दिखाई दे रहा है यहाँ पे द फोर ऑफ सोर्ड्स। पहले आपके इमोशंस पे आ जाते हैं कि आप क्या फील कर रहे हो, आपके करंट इमोशंस क्या हैं। देखिए, पहली बात तो डेविल की एनर्जी है एंड डेथ की एनर्जी, ये दोनों एनर्जीज मुझे साथ में दिखाई दे रही हैं। आपने इस रिलेशनशिप में बहुत बार और अभी हाल फिलहाल में रिश्ते को खत्म करने के बारे में सोचा है, आपने मूव ऑन करने के बारे में सोचा है, आपने सोचा है कि जाने देता हूं या देती हूँ, बहुत हो गया, बस now I have to move on. तो आपने इस एंड, इस रिलेशनशिप को पेनफुली एंड करने के बारे में कई बार सोचा है, लेकिन हैविंग सेड दिस आप ये कर नहीं पाए हो क्योंकि पर्सन से एडिक्शन जबरदस्त है। कुछ भी हो, पार्टनर के साथ जो आपका अट्रैक्शन है, पार्टनर के साथ जो आपका एक रुझान है, एक कनेक्शन है ना, बहुत स्ट्रांग है, ऑलमोस्ट एडिक्शन है आपको अपने पार्टनर का। तो आप जितनी बार भी इसको खत्म करने के बारे में सोचते हो, उतनी बारी वापस से इसी विशियस सर्कल में आ जाते हो। बहुत बार आपने वॉकिंग अवे के बारे में भी सोचा है, to just block your partner, just go away, just quit, leave the relationship and move on.
ये भी नहीं कर पाए हो डेविल के एनर्जी की वजह से। और कहीं ना कहीं ना आप अभी भी ये रिसेंटली, बहुत रिसेंटली आपने इस रिलेशनशिप में फील किया है। होता क्या है, क्यों नहीं कर पाते हो? इसलिए नहीं कर पाते हो क्योंकि पार्टनर ना आपको कोई ना कोई ऑफर देके, कुछ ना कुछ बातें बना के, वापस से थोड़ी सी ब्रेड क्रमिंग करके आपको फिर से अपनी तरफ खींच लेते हैं, अपनी तरफ कर लेते हैं, अपने फेवर में कर लेते हैं पर्सन आपको कोई गिफ्ट देके, कोई वादा करके, अश्योरेंस देके कि नहीं नहीं अब सब ठीक होगा, I will make sure everything is fine, कर करके आपको ये पर्सन वापस अपनी ओर ले आ जाते हैं। इसलिए आप इस रिलेशनशिप से ना तो मूव ऑन कर पाए हो, ना ही आप इस पर्सन को भुला पाए हो। एडिक्शन जबरदस्त है, बहुत जबरदस्त है। आपने जितने इमोशंस इस रिलेशनशिप में इन्वेस्ट किए हैं ना, ये मतलब बहुत ज्यादा डीप कनेक्शन है आपका इस पार्टनर के साथ, अपने पार्टनर के साथ। आपने अपना सब कुछ एक तरह से कह दें कि दाव पे लगाया है इस रिलेशनशिप के लिए। चलिए वर्सेस दिस आपके पार्टनर के क्या इमोशंस है ये चेक कर लेते हैं। आपके पार्टनर तो मुझे अभी बैक फुट पे नजर आ रहे हैं। आप जहां बीच-बीच में मुझे फर्म नजर आ रहे हो कि आपने कोशिश की है रिलेशनशिप को एंड करने की, अगर आपने आपके पार्टनर ने ऐसी कोई कोशिश की भी है, कभी आपको फील हुआ भी है, तो भी इस वक्त आपके पार्टनर आपके साथ रीयूनियन चाहते हैं। इस वक्त वो ये नहीं चाहते कि आप उन्हें छोड़ के चले जाओ। इस वक्त वो ये चाह रहे हैं कि आप इनमें फिर से इंटरेस्ट दिखाओ, फिर से रिश्ता ठीक हो जाए। रिट्रीट का कार्ड है, रेस्ट का कार्ड है, कहीं ना कहीं घुटने टेकने का कार्ड मुझे यहाँ पे पर्सन की तरफ से दिखाई दे रहा है। ये पर्सन आपको किसी भी कीमत पे लूज करना नहीं चाहते हैं, बिल्कुल नहीं चाहते हैं। कहीं ना कहीं इस पर्सन ने जितना भी टाइम आपके साथ स्पेंड किया है, ये पर्सन उसे अब चेरिश कर रहे हैं। इन्होंने अपनी जो गलतियां की हैं आपके साथ रिलेशनशिप में या इस रिश्ते में, चाहे वो चीटिंग की हो, बिट्रेयल की हो, आपके दिल दुखाने की हो, उसको लेके भी कहीं ना कहीं रिग्रेट की भावना में मुझे दिखाई दे रहे हैं। और ये अपने इंतजार का फल चाहते हैं। ये चाहते हैं कि जितना ये आपको मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं ना, उसका इन्हें जल्दी से जल्दी फल मिले। आपके पार्टनर बहुत क्लियरली इस वक्त आप ही को मैनिफेस्ट कर रहे हैं अपनी लाइफ में। जल्दी जल्दी आप इनके लाइफ में वापस आ जाओ, जल्दी जल्दी सब कुछ ठीक हो जाए, ऐसा सोचते हुए आपके पर्सन मुझे दिखाई दे रहे हैं। आपके पर्सन ने और आपने बहुत ज्यादा केओटिक टाइम देखा है। आपके पर्सन इस बात को जानते हैं कि उनकी वजह से आपने बहुत एट टाइम दुख उठाया है। ये पर्सन कहीं ना कहीं आपको रिलीफ देना चाहते हैं, कहीं ना कहीं इस टर्बुलेंस को, इस केओस को, इस, अ, इतनी ज्यादा जो भावनाओं का प्रवाह है उसको एंड करके आपकी लाइफ में, अपनी लाइफ में स्टेबिलिटी लाना चाहते हैं, इस रिश्ते में स्टेबिलिटी लाना चाहते हैं। जो वादे, जो इंटेंशन पार्टनर ने आज तक आपको रिलेशनशिप में नहीं दिखाई, वो इंटेंशन लाते हुए, सोचते हुए, फील करते हुए मुझे आपके पार्टनर इस वक्त दिखाई दे रहे हैं। आपके पार्टनर आपको सहेज के रखना चाहते हैं, इस रिश्ते को प्रिजर्व करके रखना चाहते हैं, बचाना चाहते हैं।
कहीं ना कहीं आपके पार्टनर ने रिसेंटली रियलाइज किया है कि आपका रिश्ता ऐसे तो खत्म हो जाएगा, एक्सटिंक्ट हो जाएगा, क्योंकि आप अब बहुत ज्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखा रहे हो, आप कहीं ना कहीं अबैंडनमेंट की उसमें जा रहे हो, कहीं ना कहीं गिविंग अप की एनर्जी में जा रहे हो। इसलिए आपके पार्टनर अब चाहते हैं, क्योंकि वो घबरा गए उस चीज से, अब आपके पार्टनर कहीं ना कहीं चाहते हैं कि ये इसको वापस से रिस्टोर करें, सब चीजें पहले जैसी हो जाएं, और ये इसके लिए कोशिश भी करेंगे, ऐसा मुझे दिखाई दे रहा है। आपको बहुत जल्दी अपने पार्टनर की तरफ से, क्योंकि इस वक्त ये बहुत इंटेंसली आपको मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, मुझे आपके पार्टनर बहुत जल्दी आपके पास किसी ना किसी समझौते के लिए या फिर एक डिस्कशन के लिए या फिर आपको मनाते हुए, आपको वापस से इस रिलेशनशिप को वापस से मेन स्ट्रीम में लाते हुए, वापस से इसकी एनर्जी को पॉजिटिव करते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये ज़रूर से अपनी तरफ से एफर्ट बहुत जल्दी लगाने वाले हैं। राधे राधे।